छोटी बहु में राधी का काकिरदार निभाने वाले रूबिना दिलेक का जन्म 26 अगस्त 1987 को सिमला हिमोचल परदेश में हुआ था। इसके पिता का नम गोपाल दिलेक है और इनकी मा का नम सकुंतला दिलेक है। रूबिना दिलेक की दो बहन है जिसका नाम रोहिनी दिलेक है और नाइना दिलेक है। इस सिर्यल में कुल 801 एपिजोड थे। इस सिर्यल में रूबिना दिलेक ने राधिका पुरोहित का किरदार निभाया था। वो इसे इस सिर्यल में रूबिना दिलेक अवीना सचधेव, अवीना सुकला, आजीब कुमार, तेन तेजवानी थे। दूसरे नमबर पह सास विना ससुराल या सिरियल 18 अक्टूबर 2010 से लेकर 6 सितंबर 2012 तक दोनी इंटरटेन्मेंट टेली वीजन पर परकासित किया गया इस सीरियल में रूबीना दिलेक ने सिम्रन का किरदार निभाया था वैसे इस सीरियल में रूबीना दिलेक, रभी दूबे, दर्सन जड़िबाला, राजेंदर चावला, अमीत वार्मा थे इसरे नमबर पह है उनर विबाईक नई उम्मीद यह सीरियल 20 मई 2013 से लेकर 29 नमबर 2013 तक GTV चैनल पर परकासित किया गया इस सीरियल में खुल 148 एपिसोड थे इस सीरियल में रूबीना देनिक ने दिब्या मलोतरा चाकोटिया का किरदार निभाया था वो इसे इस सीरियल में रूबीना दिलेक, करन वी, ग्रोवर, अयाज खान, संगीता, पनवार, रिचा, मुखर जी थे चौथे नमबर पह है देवों के देव महादेव या सीरियल 18 दिसंबर 2011 से लेकर 14 दिसंबर 2014 तक लाइफ ओके टीवी चैनल पर परकासित किया गया सीरियल में कुल 820 एपीसोड थे इस सीरियल में रूबीना दिलेक ने सीता का किरदार निभाया था वो इसे इस सीरियल में मुहित रहना, मौनी रॉय, रूबीना दिलेक, सोनारी का भदोरिया, दर्सन गुज़र थे आजबे नमबर पह है जीनू और जीजू या सीरियल 5 नमबर 2012 से लेकर 6 जून 2014 तक सब टीवी पर परकासित किया गया इस सीरियल में कुल 470 एपिसोड थे, इस सीरियल में रूबीना दिलेक ने जीनी का किरदार निभाया था से इस सीरियल में रूबीना दिलेक, अली असगर, हर्स खुराना, नेहा महता, अमीत टंडन थे ठटे नमबर पह सक्ती अस्तित्व एक एहसास की इस सीरियल में कुल 360 एपिसोड थे, इस सीरियल में रूबीना दिलेक ने सौम्या सिंग का किरदार निभाया था वैसे इस सीरियल में रूबीना दिलेक, दिग्यासा सिंग, सिनहा नागपाल का काम्याप पंजाबी सुदेश बेरी थे रूबिना दिलेक ने एक हिंदी फिल्म में भी काम किया है सन 2022 इस वी में रूबिना दिलेक की पहली हिंदी मुवी अर्ध रिलीज हुआ इस मुवी में रूबिना दिलेक, राजपाल यादव, कुलबुसन, खरबंदा, गीतेन, तेजवानी, अकास, दीब थे इस फिल्म का वजट 10 करोर रूपे था और या मुवी OTT पलेटकॉम जी फाइफर रिलीज किया गया अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक चेनल को सब्सक्राइब जरूर करें